चलिए एक और NIMCET टॉपर से मिलते हैं, दिव्या से, जिनका ऑल इंडिया रैंक 65 है, जो कि आगरा यूपी से हैं। तो दिव्या, सबसे पहले तो आपकी ऑल इंडिया रैंक 65 के लिए ढेर सारी शुभकामनाएँ।
Thank you sir.
और दिव्या ने ये रैंक फाइनल ईयर के साथ अचीव की है। कई बच्चे जो होते हैं फाइनल ईयर के साथ ये सोचते हैं कि पता नहीं कर पाएँगे कि नहीं, पर दिव्या ने करा है। तो दिव्या, आपकी जो सक्सेस जर्नी एंटायर वो बताएँ, कब आपने ये सोचा और फिर किस ढंग से प्रिपरेशन की और इतनी अच्छी रैंक जो आई है उसमें क्या-क्या चीजें थी जो आपने जिन पे ध्यान दिया और जो रैंक आपने अचीव की।
Okay. Hello everyone, my name is DIVYA AGARWAL and I achieve All India 65 rank. Uh, मैंने स्टार्टिंग एटलीस्ट मैं अपने ट्वेल्थ से बताती हूँ, मैंने स्टार्टिंग ट्वेल्थ में मेरे को आईआईटी करनी थी, बट मैंने आईआईटी कर नहीं पाई, तो एग्ज़ाम दिया था, सिलेक्शन नहीं हुआ। उसके बाद नेक्स्ट फिर फर्स्ट ईयर में मैंने B, B S C computer science में एडमिशन ले लिया था। फर्स्ट ईयर मेरा कोरोना टाइम था, तो उस टाइम पे कॉलेज नहीं था, तो बस मुझे सिर्फ कॉलेज का ही देखना होता था, बट आगे का भी सोचना था कि आगे फ्यूचर प्लान क्या करना है। तो उसके बाद मैंने यूट्यूब पे थोड़ा सर्च किया, मतलब ये डिसाइडेड था कि मुझे कंप्यूटर साइंस से ही कुछ करना था। तो मैंने आगे यूट्यूब पे देखा, यूट्यूब पे मुझे फिर एमसीए पता चला, फिर मैंने देखा एमसीए किस किस कॉलेज से होता है, फिर एनआईटीज़ का हुआ, और एनआईटीज़ के लिए एग्ज़ाम्स होते हैं, फिर सर की वीडियोस भी देखी थी मैंने। तो सर की वीडियोस मैंने स्टार्टिंग जून और जुलाई में देखी, जून में देखी थी। तो जून में क्या हुआ था कि स्टार्टिंग में सर का मैजिकल कैप्सूल कोर्स चल रहा था उस टाइम पे, तो मैंने वही वीडियोस देखना स्टार्ट किया था उस टाइम पे। तो सर ने जैसे पढ़ाते थे तो मुझे थोड़ा सा इंटरेस्ट आने लगा मैथ्स में, कि जो टॉपिक मेरे थोड़े वीक रहते, जैसे परम्यूटेशंस और कोऑर्डिनेट मेरा वीक रहता था बहुत ज़्यादा टॉपिक। वैसे तो ऑल टॉपिक सही थे, बट ये वाले टॉपिक जो थे थोड़े से ट्रिकी होते थे, तो मेरे वीक भी रहते थे। तो उस टाइम पे जब सर ने पढ़ाते थे तो वो थोड़े समझ में आने लगे। तो उसके बाद मैंने डिसाइड तो कर ही लिया था कि मुझे एमसीए करना है। फिर जुलाई में जाके मैंने सर का बैच ज्वाइन किया था सेकेंड ईयर में। मेरे एग्जाम फाइनल, जब फर्स्ट ईयर के एग्जाम्स कंप्लीट हो गए थे तो जुलाई में जाके मैंने अपना फाइनल ईयर का स्टार्ट किया था सर का बैच। उस टाइम पे स्टार्टिंग पे मैंने जब बैच स्टार्ट किया तो थोड़ा सा ये भी रहा था कि थर्टी क्वेश्चंस, टाइम लिमिट, फिर कैसे करना है। अब ये तो नहीं था कि हर क्वेश्चन को कंप्लीट सॉल्व करना, बुक कॉपी में पूरा नोट करना, तो बिल्कुल मैनेज नहीं होता। स्टार्टिंग में तो लगता था छोड़ दो, क्योंकि स्टार्टिंग में ना टाइम मैनेज हो रहा ना क्वेश्चंस कुछ हो पा रहे थे। बट धीरे धीरे क्या हुआ कि मैंने टाइमर से स्टार्ट, टाइमर लगा के क्वेश्चंस को स्टार्ट किया, सर की शीट सॉल्व करी, तो आने लगा। मतलब एट द दिसंबर तक मेरा टाइम मैनेज होने लगा। उसके बाद फिर मैंने स्टार्ट किया कि अ, क्या कौन से टिप्स एंड ट्रिक्स जो होते थे, जो सर टिप्स टिप्स बताते थे, ट्रिक्स बताते थे, तो उन पर थोड़ा मैंने फोकस करना स्टार्ट किया। नेक्स्ट ईयर मेरा मुझे कॉलेज भी कॉलेज भी मेंटेन करा था और फिर मेरे एग्जाम्स भी थे, तो मुझे सोना बैच नहीं था। अब ये था कि कॉलेज कैसे करें, कि कोचिंग कैसे रखें, तो वो तो ईजिली हमारा मॉर्निंग में कॉलेज होता था, इवनिंग में सर की क्लासेज होती थी। तो मॉर्निंग में अपना कॉलेज कब देती थी और इवनिंग सर की पढ़ाई, और जो कॉलेज की स्टडीज़ होती थी वो मैं अपना कॉलेज में ही कंप्लीट करती थी, जिससे कि इवनिंग की जो स्टडीज़ होती थी वो अफेक्ट ना आए। तो मेरी कॉलेज की और सर की जो स्टडी होती थी वो बिल्कुल सेपरेट रहती थी, तो इस पर कोई अफेक्ट आता तो था ही नहीं। तो नेक्स्ट फिर मैंने सर का बैच स्टार्ट किया था, तो वहीं से मैंने अ, अपना टाइम मैनेज किया और फिर अ, मेरा स्टार्टिंग में टॉप मतलब जब टेस्ट देते थे सर, टेस्ट देते थे तो उसमें मार्क्स तो एटी परसेंट पे तो आते ही नहीं थे, मतलब फिफ्टी परसेंट, फिफ्टी परसेंट मार्क्स आते थे स्टार्टिंग में। फिर आगे जाके थोड़ा थोड़ा इंक्रीमेंट होने लगा। नेक्स्ट फिर नेक्स्ट तब मेरा दोस्त टू ईयर्स का कोर्स लिया था मैंने, फिर नेक्स्ट ईयर में थर्ड ईयर भी था और सर की क्लासेस भी होती। तो इवन अब ये तो था फर्स्ट ईयर में मैंने पूरा कोर्स तो पढ़ा हुआ था, लेकिन मेरी प्रैक्टिस नहीं थी वो अच्छी तरीके से जो प्रैक्टिस होनी चाहिए थी एग्जाम देने के लिए कि, अ, टाइम मैनेज तो था बट वो क्वेश्चंस की टिप्स ट्रिक्स होना और क्वेश्चन को कैसे कैच करना होता था कि कैसे उस मतलब एग्जाम के टाइम पे जैसे क्वेश्चन आता है तो लीव करना, क्वेश्चन को लीव करना कि उसे लेके नहीं बैठना है कि अगर क्वेश्चन नहीं आ रहा है तो उसे लीव करना होता था। तो वो चीज़ मैंने अपने सेकेंड ईयर में मेंटेन करी थी। तो ऐसे ही मैंने अपना स्टडीज़ भी दोनों कॉलेज की भी और सर की स्टडी दोनों ऐसे सेपरेट रख के और तो फिर आगे परफॉर्म किया था बस।
देखिए दिव्या ने कितनी इंपॉर्टेंट बात बोली और ये बहुत इंपॉर्टेंट चीजें होती हैं कि इसने सेकंड ईयर से ही प्रिपरेशन स्टार्ट की थी, टू ईयर का complete Course किया, वन ईयर के बाद सेकंड ईयर में परफॉर्मेंस ईयर था। मैं हमेशा बोलता हूं कि आप जितनी जल्दी करते हैं उतना फायदा होता है। और कई बार जब हम देखते हैं कि कुछ बच्चे फाइनल, जैसे इसने फाइनल के साथ ये रैंक अचीव की, पर क्या हुआ कि समय रहते हुए ज्वाइन करने का ये फायदा हुआ कि ड्रॉप लेने से आप बच गए, कॉलेज को भी मैनेज किया आपने और अपनी पढ़ाई को भी मैनेज किया।
यस सर।
तो मैं हर बच्चे को यही बोलना चाहूंगा कि जितनी पॉसिबिलिटी हो, जितना समय पे आप चीजें स्टार्ट करेंगे उतना अच्छा है। अच्छा ये बताओ दिव्या, आपने जब सेकंड ईयर के बाद फाइनल ईयर में आके आपने टेस्टिंग स्टार्ट की, तो टेस्ट में नंबर अप डाउन भी होते होंगे, तो उसका कैसे मैनेज करते थे?
यस सर। हाँ, बहुत ज़्यादा।
जब आपके नंबर डाउन होते थे तो क्या थॉट आता था और जब नंबर अप होते थे तो क्या थॉट आता था?
जब तब मैं तो <laughs> स्टार्टिंग में जब संडे का टेस्ट होता था, टॉपिक वाइज टेस्ट, भाई नंबर कम आए या अच्छे आए, मैं वो दो घंटे टेस्ट देने के बाद कुछ सोचती ही नहीं थी, छोड़ देती, मतलब जो होगा बाद में देखेंगे, पहले दो घंटे रेस्ट कर लो अच्छे से, कि छोड़ छोड़ पीछे का तो सोचना ही नहीं है कि तुमने जो दो घंटे दिए, तुमने टॉपिक वाइज में कितना भी कुछ किया, वो दो घंटे पहले अपने माइंड को सेट कर लो, फ्री कर लो कि कुछ सोचना ही नहीं है कि कैसा एग्जाम दिया। लास्ट में जब तुम अपना दो घंटे रेस्ट करो तो फ्री माइंड हो, तो उसके बाद जब टॉपिक वाइज टेस्ट को देखते हो ना, फिर उस मैं हर चीज़ को लिखती थी कि मैंने इधर मिस्टेक करी, कि इधर मैंने कौन सा चीज़ तो छोड़ दी, तो ऐसे मैंने मैनेज किया था। मैंने एग्जाम में चाहे अप हो या डाउन हो, मैंने कभी वो नहीं सोचा कि आज अच्छा आया तो आज पढ़ाई छोड़ देते हैं। मेरा वो रहता था कि चाहे अप हो या डाउन हो, वो दो घंटे पहले रेस्ट करो फिर आगे स्टार्ट करो, बस।
बिल्कुल सही किया दिव्या आपने। अच्छा आप ये बताओ कि आप अपने जूनियर्स को क्या मैसेज देना चाहोगे, क्योंकि आप अवेयर थे और आपने फर्स्ट ईयर से ही चिंता की, सेकंड ईयर से ज्वाइन किया और आज आपको उसका देखिए डायरेक्ट रिजल्ट मिला, Not over all India rank भी मिली, ड्रॉप भी बचा और आप अच्छे कॉलेज में जाने वाले हैं।
yes.
तो आपका अपने जूनियर्स को क्या मैसेज होगा?
जूनियर्स को तो यही मैसेज है कि सर की बात ही सुन लेना, <laughs> बाहर मत डोलना कि कंप्यूटर पढ़ लें, इंग्लिश पढ़ लें, मैथ्स पे एलआर पे ही फोकस रखना। अगर कंप्यूटर नहीं भी आ रहा है लास्ट के दो तीन मंथ से अपना मेहनत कर लेना, मैथ्स पे ज़्यादा फोकस करना, क्योंकि जो मैथ्स ही है जो 600 मार्क्स का होता है, अगर तुम 500 पे भी ले आते हो ना मैथ्स में तो भी तुम्हारा सिलेक्शन के चांसेस बहुत हो जाते हैं। तो मैथ्स पे फोकस करना और सर की शीट्स को 2-3 बार तो सॉल्व करना ही करना, कि जैसे कि अब ये नहीं कि तुम लगातार एक ही शीट को सॉल्व करे जा रहे हो, 2-3 दिन का ब्रेक दो, क्योंकि बच्चों को अगर रट जाती है वो चीज़ें, अब वो जब रट जाती है तो फिर कहता है हमें तो हमारा तो ये सारा हो गया, फिर हम क्या करें, नेक्स्ट करें। अब वो क्यों बच्चे रहते बुक ले आते। सर मैंने भी ऐसे किया, मैं बुक ले आई थी कि स्टार्टिंग में नंबर नहीं आ रहे थे सर, मैंने सिर्फ दस दिन बुक खोली, उसके बाद मैंने बैक रही वो बुक, और फिर मैंने अपने फ्रेंड को दे दी कि वो पढ़ लेगा, मैंने वो कर दिया क्योंकि वो बुक रखी हुई थी मेरे सामने। उसके बाद से मैंने आपकी शीट ही सॉल्व करी थी बस।
देखिए बिल्कुल सही बात बोली कि आप जो भी मटेरियल सॉल्व कर रहे हैं उसको करा, फिर रख दिया, फिर दस दिन बाद करा, फिर करा, और हर बार कुछ ना कुछ नया सीखोगे, ये पक्की बात है। तो दिव्या आपने काफी इंपॉर्टेंट बातें बताई। अभी आपके मम्मी पापा भी अवार्ड सेरेमनी में आए, ये बहुत ही खुशी की बात है।
यस सर।
और ये आपने जो अचीव किया ऐसे ही आप एनआईटी में भी जाके, क्योंकि आपको आपसे बात करके समझ में आ गया कि आप हर चीज को प्लान करके ही चलते हो, तो ऐसे ही सेमेस्टर वन से परफॉर्म करना है, क्योंकि आप भी जानते हो कि सेमेस्टर वन का परसेंटाइल जो होता है, पॉइंटर जो होता है वो आगे तक काम आता है, टीचर के साथ वैसी इमेज होती है।
यस सर। वो आगे तक काम करेगा।
तो आप एनआईटी में भी ऐसे ही परफॉर्म करें और बेस्ट जॉब भी लें। Once again all the best and congratulation.
Thank you sir, thank you so much.
Thank you बेटा।